সবাইকে সুপ্রভাতম জানিয়ে নিত্য সৎসঙ্গে সকল ঈশ্বর সন্তানদের স্বাগতম। তাই মনুষ্য ধর্ম জাগরণের সঙ্গে সেই সাবর্ণী তত্ত্ব আর সেই সাবর্ণী যুগের প্রথম পদে সেই পরম সত্য জ্ঞান, যারা সত্য যুগে সেই সঙ্গে যুক্ত হতে চায়, যারা সত্য হইতে চায়, তাদের জন্য কথা বলা হয়। जो लोग सत्य बनना चाहता है, जो लोग सत्य को धारण करना चाहता है, जो लोग सत्य युग में जाना चाहता है, तो उस उन लोगों के लिए बोला जा रहा है। कुछ नियम है जो पालन करना है, इसलिए बोला गया है सत्य युग में जो लोग जा रहा है या जो लोग जाने वाला है उन लोगों के लिए ये नियम एकांत जरूरी है। सावर्ण मनुष्य धर्म रक्षा करने हेतु सत्य युग में सभी को स्वागतम है। सत्य युग में रहने के लिए कुछ नियम पालन करना है। साधन भजन करके कृपा पाना है, साधन भजन करके कृपा पाना है। इसलिए सत्ययुग को कृत्य युग बोला गया है। इसलिए सत्ययुग को कृत्य युग बोला गया है। कर्म करके पाना है। जो कर्म करेगा वही पाएगा, वही रह पाएगा। कर्म कौन सा है? धर्म का कर्म। तो धर्म का कर्म कैसे करना है उसके लिए कुछ नियम दिया गया है। मिनिमम दस नियम दिया गया है। उस दस दसम अवतार के साथ जुड़ना है तो, कल्कि परमेश्वर भगवान के साथ जुड़ना है तो उस दस नियम पालन करना है और इस पेज के साथ जुड़े रहना है और सबके साथ वो तथ्य शेयर करना है। क्योंकि अपना परिजन, आत्मीय स्वजन जो है, अपना प्रतिवेशी जो है, सब एक समान है। इसलिए वो सबको पास वो शेयर करना चाहिए, सबके पास ये तथ्य पहुंचाना चाहिए। नहीं तो कब प्रलय आ जाएगा, कब तांडव हो जाएगा, किसी को पता नहीं चलेगा, तब ईश्वर को ही दोष देगा। अभी भी छह महीने समय है परिवर्तन होने के लिए। समाज में अभी भी छह महीने का समय है परिवर्तन होने के लिए। अगर नहीं हुए तब जाके वो महाप्रलय में पड़ेगा। वो तो होना ही है समय के साथ। तो साधु सावधान हो जाइए और नियम का पालन कीजिए। हर युग में एक पुरुषोत्तम होता है, हर युग का प्रतिष्ठित एक पुरुषोत्तम होता है। इसी युग में मालवा का तत्व प्रकाश हुआ है। जो उन मालवा के साथ जुड़ना चाहता है उन लोगों को बोला जा रहा है सत्य युग में सभी को स्वागतम है। सावणी मनुष्य धर्म रक्षा करने हेतु सत्य युग में सभी को स्वागतम है। पहले नियम जो बोला गया है वो पहले सुन लेते हैं। पहला नियम है अपने मत पे ना चल के ईश्वरीय मत पे चले। ईश्वरीय मत कौन सा है उसको जानने के लिए गुरु तत्व साधन करे, मालव के साथ जुड़े रहे। पहला नियम है अपने मत पे मत चल के ईश्वरीय नियम पे चले। और ईश्वरीय नियम सबके पास समान होता है, सब जीव के लिए, ब्रह्मांड के लिए, अंडा पिंडा सबके लिए, इस शरीर रूपी मनुष्य जाति के लिए।
दूसरा नियम है, सनातन सत्य होने के लिए सदाचार ग्रहण करना जरूरी है। सनातन सत्य होने के लिए, सनातन तत्व साधन करने के लिए, सनातन तत्व साधन करने के लिए सबको सदाचार ग्रहण करना है। उस सदाचार में ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ या संन्यास, इस चतुर आचार रहता है। मत्स्य एवं मांस आहार छोड़कर सात्विक आहार करना है। मत्स्य एवं मांस आहार छोड़कर सात्विक आहार करना है। सरल पच्य उद्भिज आहार ज्यादा से ज्यादा करे। चौथा नियम है, धर्म कर्म करने हेतु मालवा के ऊपर आत्मसमर्पण करे। धर्म कर्म करने हेतु मालवा के ऊपर आत्मसमर्पण करे। वैष्णव आचार ग्रहण पूर्वक सावर्ण्य मनुष्य धर्म पालन करे। पंचम नियम है, वैष्णव आचार ग्रहण पूर्वक सावर्ण्य मनुष्य धर्म पालन करे। इसमें बहुत सारा नियम जुड़ा हुआ है, संक्षेप में ये दस नियम बोला गया है। वैष्णव आचार क्या है, धर्म कर्म क्या है, इसमें बहुत सारा नियम महावेद महासंगीता दिया गया है। उस महावेद महासंगीता के साथ एक एक करके जानेंगे। तो आज सोमवार है, तो साधन भजन सोमनाथ के साथ, साधन भजन सरस्वती के साथ, साधन भजन सत्य वाक्य वाक्य के साथ करना है। फिर छह नंबर बोला गया है नियम, अपना संकल्प युक्त कर्म में भगवान का सेवा करना चाहिए। अपना संकल्प युक्त कर्म में भगवान का ही सेवा होना चाहिए। आप सेवा करे या ना करे, अपना संतान का सेवा करे या ना करे, भगवान का सेवा जरूरी है, क्योंकि भगवान सबके वाणी में है, सबके अंदर है, सबके पास ही है। तो अगर भगवान को सेवा करेंगे, भगवान को सेवा करने की वस्तु देंगे, तब जाके वो सरल सीधा होंगे और प्रसाद पाएंगे। प्रसाद पाके आप जरा व्याधि जन्म मृत्यु से मुक्त हो जाएंगे। इसलिए वो छह नंबर सूत्र दिया गया है, अपना सकल सकल संकल्प युक्त कर्म भगवान के सेवा करने के लिए होगा। अपने लिए नहीं, संतान के लिए नहीं, परिवेश प्रतिजन के लिए नहीं, भगवान के लिए होगा तो सबके लिए होगा, क्योंकि सबके अंदर ही भगवान है, सबके वाणी के अंदर ही भगवान है, सबके भक्तत्व के अंदर ही भगवान है। सप्तम नियम जो दिया गया है, जगत माता जगत पिता का नाम रूप में मालव का ही पूजा होना चाहिए। एक नाम मंत्र में पंच पूजा हो जाता है। एक नाम मंत्र में पंच पूजा हो जाता है। किसका किसका? अपना जन्मदाता माता पिता का, गुरु रूपी महर्षि मालवा का, इष्ट इष्ट पूजा अतः इष्ट मंत्र रूपी मालवा का, प्रकृति पुरुष का पूजा और मातृशक्ति पितृशक्ति जागरण करने हेतु वो जीव स्वरूप में नर नारायण का सेवा हो जाता है। नर नारायण का सेवा हो जाता है। अष्टम है, अगर कुछ दान दक्षिणा देना चाहते हैं तो जीव स्वरूप में सबका सेवा करना है। तो जीव स्वरूप में नर नारायण सेवा या जीव सेवा करना है सबको। साल में एक बार भी सबको सेवा करना है। और उसी नियम के साथ बोला गया है, नाम करो और नाम दान करो। नाम दान के सहित साधु सेवा करो और उसमें से एक परसेंट जीवन में अपना दान दक्षिणा करो। उनमें से एक परसेंट जीवन में दान दक्षिणा करो। ये प्रधान दस नियम बोला गया है सावन्य मनुष्य धर्म या सत्य युग में जाने के लिए। इसके साथ जुड़ा हुआ है आचार तथ्य नियम, आचार का नियम, वैष्णवाचार। उसके साथ जुड़ा हुआ है धर्म कर्म का आचार। फिर उसके साथ जुड़ा है पूजा पूजा अर्चन, जजन, जाजन, इसका आचार, इसका नियम। उसके बाद जुड़ा हुआ है भगवान का सेवा कैसे होता है, उसका नियम। उसके साथ जुड़ा हुआ है सात्विक आहार का नियम, जैसे प्रसाद तैयार करना है, कैसे करना है, उसका नियम। लेकिन इस मेन दस नियम दसवां अवतार के साथ जुड़ने के लिए या सत्य युग में जाने के लिए। तो जो लोग आकाशवाणी सुन रहे हैं, सभी को बोल रहे हैं, उस दस नियम का पालन करें। नमस्स भोजनं देवी न स्त्रियमानस्या सरना न परधोवे लोभं सत्य न भोगं मनसा सरना। सर्वधर्मा परित्याजं मलवायत्तसमर्पणम् स एव वैष्णवचारं काम संकल्पवर्जितम् नमस्स भोजनं देवी न स्त्रियमानसा शरणा न परधोवे लोभं सत्य न भोगं मनुष्या शरणा।